1961 में एक हिट फिल्म बनाया गया था उस फिल्म का नाम था जब प्यार किसी से होता है देवनंद और आशापारिक और उस फिल्म का एक हिट गाना था आपको भी याद होगा सो साल पहले मुझे तुम से प्यार था आज भी है कल भी रहेगा आज मुझे वो गाना याद आता है सो सवाल पहले जेपीसी की मांग थी आज भी है और कल भी रहेगी आज आप जानते हैं कि पांच फिबरुरी से रोज हम तीन सवाल प्रधान मंत्री से पूछते आ रहे हैं आज सो सवाल पुरे हो गए यह सवाल हम अडानी से नहीं पूछ रहे हैं यह सवाल हम प्रधान मंत्री जी से पूछ रहे हैं सरकार से पूछ रहे हैं इन सो सवालों के बारे में जो संदर्ब है कैसे तयार किया गया मेरे साथी अमिताब दुवें इस पर आपको जानकारी देंगे क्योंकि यह पिछले डेड़ मैने से सुबह दोपहर शाम रात इन सवालों में लगे हुए हैं मैं कहना चाहता हूं कि सुप्रीम कोड ने जो समीति बिठाई है विशेशग्यों की समीति जाने माने विशेशग्य हैं यह समीति अडानी केंद्रित समीति है यह अडानी से सवाल पूछेंगे हम जो सवाल कर रहे हैं अडानी से नहीं कर रहे हैं हम प्रधान मंत्री जी से कर रहे हैं सरकार से कर रहे हैं यह सवाल सुप्रीम कोट की समिती द्वारा नहीं किया जा सकता वो सोचेंगे भी नहीं उनको हिम्मत भी नहीं होगी इन सवालों पर विचार करने के लिए ये सिर्फ जेपीसी में ही उठाया जा सकता है जेपीसी में बीजेपी के अधियक्ष होंगे बहुमत बीजेपी की होगी पर उसके बावजूद विपक्ष को एक मौका मिलेगा इन सवालों को उठाने के लिए जवाब आगी सरकार के ओर से और ये सब रेकॉर्ड में जाएगा 1992 में हर्शद मैता गोटाले के समय जेपीसी की मांग उठी थी विपक्ष के ओर से सरकार ने पहले किच-किचाई उसका समर्थन नहीं किया पर दो-तीन महीने बाद आपको याद होगा पिधार मंत्री नरसिमराव जी वित्मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग जी ने मन्जूरी दे दी और हर्शद मैता गोटाले में 1992 में एक जेपीसी का गठन हुआ रिपोर्ट आई उस पर कारिवाई हुई सिभी को और अधिकार दिये गए कैपिटल मार्किट को और मजबूत किया गया 2001 में एक और घोटाला हुआ केतन पारेक घोटाला कॉंग्रेस विपक्ष में थी अटल वियारी वाजपाई जी प्रधान मंत्री थे तब प्रणम मुकर जी डॉक्टर मनमोहन सिंग सब मिलकर जेपीसी की मांग की वाजपाई जी ने नहीं माना पर बात्चीत के बाद जेपीसी का गठन हुआ तो जेपीसी का गठन हुआ 1992 में जब कॉंग्रेस की सर्थकार थी जेपीसी का गठन हुआ 2001 में जब अटल वियारी वाजपाई जी की सर्कार थी और दोनों स्टॉक मार्केट गोटाले थे ये जो घोटाला है महा घोटाला ये सिर्फ स्टॉक मार्केट टक्सिमित नहीं है ये सरकार की नियत और सरकार की नीतियों से संबंदित है प्रधानमंत्री की नियत और प्रधानमंत्री की नीतियों से संबंदित है ये सवाल इसलिए हम कर रहे हैं हम ये नहीं कह रहें चुप्पी तोड़िये गवतो मडानी जी हम कह रहे हैं चुपी तोड़िये प्रदान मंतरी जी और यही मौलिक अंतर है सुप्रीम कोड समिती और JPC के बीच में यह सुप्रीम कोड समिती सरकार से कोई सवाल नहीं करेगे सरकार को clean sheet दे देगी और हम समझते हैं मैंने 15 फबरुरी को आपको संबोधित किया था और मैंने कहा था आपको आपको याद होगा कि ये समिती सरकार को प्रधान मंत्री को दोश्मुक्त करने की कवायत के अलावा और कुछ नहीं है सरकार को और प्रधान मंत्री को दोश्मुक्त करने की कवायत के अलावा ये समिती और कुछ नहीं है ये clean sheet समिती होगी सरकार को तो इसी लिए जेपीसी की मांग हम बार बार कर रहे हैं झाल